Good morning students, today we are going to start exercise 18th B और यहाँ पर सिमेट्री से रिलेटेड सिर्फ क्वेश्चन है और आपको उनके आंसर्स देने हैं। कोई सिमेट्री लाइन नहीं ड्रॉ करनी, सिर्फ टू क्वेश्चंस ऐसे हैं जिनमें आपको सिमेट्री लाइन ड्रॉ करनी है, बाकी सारे क्वेश्चंस के आपको आंसर्स देने हैं। आपसे पूछा गया फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, how many lines of symmetry does an equilateral triangle have. Equilateral triangle में कितनी लाइन सिमेट्री होती हैं? हमने प्रीवियस टर्न में आपको बताया था, ड्रॉ भी करके दिखाया कि इक्विलेटरल ट्राइंगल में थ्री लाइंस ऑफ सिमेट्री होती हैं। इसके बाद what is the order of rotational symmetry of an equilateral triangle. Rotational symmetry का ऑर्डर क्या होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल में? ये भी थ्री होता है। ये हमने आपको करके दिखाया था कि एक बार 120 के अलोंग रोटेट किया, फिर 240 के अलोंग रोटेट किया, फिर 360 के अलोंग रोटेट किया। तो पहला क्या है कि जो आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है उसमें थ्री लाइंस ऑफ सिमेट्री होती हैं। इसके अलावा जो उसका रोटेशनल सिमेट्री है उसका ऑर्डर भी थ्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number two, through what different angles should a rectangle be rotated to be in a symmetrical position with the original position. किस एंगल में रेक्टेंगल को रोटेट किया जाए कि वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन में आ जाए? तो या तो उसे आप 180 डिग्री पर देखो, कंप्लीट रोटेशन में भी फिगर बिल्कुल अपनी एग्जैक्ट कंडीशन पा लेती है, तो एक तो कंप्लीट रोटेशन हो गया और एक इसका जस्ट हाफ, यानी या तो उसे 180 डिग्री में रोटेट कीजिए। देखिए जैसे अगर आपके पास एक ट्राइंगल बना है तो आपको उसको 180 डिग्री में रोटेट करना है। किसी भी एक पॉइंट को ले लो, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, कि इस पॉइंट को ले लीजिए, मान लीजिए हम इसके अलोंग रोटेट कर रहे हैं तो यहाँ पे 90 डिग्री एंगल बन रहा है, आपको इसको 180 के अलोंग रोटेट करना है। तो 180 के रोटेट अलोंग जब आप करेंगे तो ये एंगल यहाँ पर अभी 90 बना रहा है, तो जब यहाँ पर अभी 90, जब इसको 180 के अलोंग करोगे तो यहाँ पर जो आपका ये है, यहाँ पे सी आ जाएगा, ठीक है, यहाँ डी आ जाएगा, जहाँ बी था वहाँ ए आ जाएगा। तो इस तरीके से पोजीशन चेंज, देखो सपोज करके देखो कि ये एंगल है और आपने इसको 90 डिग्री 180 के अलोंग आपने इसको रोटेट किया है, ये 90 तो है और 180 के अलोंग आपने जब इसको रोटेट किया तो सिंपली पोजीशन चेंज होगी ऊपर नीचे की, यहाँ पर सी हो जाएगा, यहाँ डी हो जाएगा, यहाँ ए हो जाएगा, यहाँ बी हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। तो अब क्या है, कितनी टाइम्स आप इसको किस किस एंगल से रोटेट करें कि ओरिजिनल फिगर में फिट बैठ जाए, ओरिजिनल फिगर की तरह दिखाई दे। तो 180 डिग्री में आप रोटेट करेंगे तब भी वैसे ही दिखेगा और 360 डिग्री में आप रोटेट करेंगे तब भी वैसे ही दिखेगा। Third question, what is the order of rotational symmetry of a square, give the angles of such rotation. आपसे कहा गया है कि जो स्क्वायर होता है उसका रोटेशनल सिमेट्री का ऑर्डर क्या है और उसके रोटेशन एंगल क्या है, यानी उनको किन एंगल पर रोटेट किया जाए। तो square has a four rotational symmetry of order four. Square में जो रोटेशनल सिमेट्री का ऑर्डर है वो क्या है, फोर है, और वो एंगल कौन कौन से हैं, ninety, one eighty, two seventy और थ्री सिक्सटी। ये चार एंगल हैं जिन पर अगर आप स्क्वायर को रोटेट करते हैं तो वो स्क्वायर वैसा का वैसा ही रहेगा, यानी कि उसका ऑर्डर सिमेट्री का क्या है, वो फोर है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, how many lines of symmetry does a rhombus have.
रोम्बस में कितनी सिमेट्री लाइन होती हैं? हमने आपको पिछली एक्सरसाइज में बताया कि टू होती हैं और दोनों डायगोनल के अलोंग। तो rhombus have two lines of symmetry और दोनों कैसी होती हैं? डायगोनल के along. What is the order of rotational symmetry of a rhombus? क्या रोम्बस में रोटेशनल सिमेट्री होती है? भाई जब रोम्बस में रोटेशनल सिमेट्री ही नहीं होती है तो ऑर्डर कहाँ से आएगा? तो उसका ऑर्डर क्या होता है? Zero. Write three letters of the English alphabet which have two lines of symmetry and rotational order of rotational of order two. Previous exercise में आपको last question last true false दिया गया था, उसमें आपको फाइव लेटर्स दिए गए थे शायद। तो यहाँ पे वो थ्री लेटर्स है एच आई ओ। इनमें तीनों ही लेटर्स में टू लाइंस होती है सिमेट्री की। आप ड्रॉ करो, ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे भी, ऐसे भी और ऐसे भी। तो टू लाइंस तो हो गई सिमेट्री की। इन्होंने कहा रोटेशनल ऑर्डर भी टू होना चाहिए। तो रोटेशनल ऑर्डर इसका वन एट्टी का जब करोगे तो वापस एच बनेगा, इधर साइड से इधर साइड वापस एच बनेगा, इसका भी और इस, इसका 360 होगा। तो इनका जो रोटेशनल ऑर्डर है वो भी टू है। इसके बाद give an example of a figure that has a line of symmetry but does not have a rotational symmetry. किसी भी ऐसे फिगर का आपको एग्जाम्पल देना है जिसमें क्या है, आपकी लाइन ऑफ सिमेट्री तो हो बट रोटेशनल सिमेट्री ना हो, तो आइसोस्केलस ट्रायंगल है। इसके साथ साथ ये भी है, देखो रोम्बस वाला लाइन ऑफ सिमेट्री तो है मगर रोटेशनल सिमेट्री नहीं है, तो आप ये भी लिख सकते हैं कि रोम्बस भी हो सकता है और आइसोस्केलस ट्रायंगल भी हो सकता है, दोनों ही आंसर इसके लिए ठीक हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, does every trapezium have a line of symmetry? Trapezium में लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं होती, आइसोस्केलस ट्रेपेजियम में होती है, ठीक है, हर ट्रेपेजियम में नहीं होती, सिर्फ आइसोस्केलस ट्रेपेजियम में होती है। तो no, only an isosceles trapezium have a line of symmetry. Question number eight देखिए, what is the line of symmetry of a semi circle? Semi circle की लाइन ऑफ सिमेट्री क्या होगी? Does it have a rotational symmetry? क्या इसमें रोटेशनल सिमेट्री होगी? तो सेमी सर्कल की लाइन ऑफ सिमेट्री हमने आपको फिगर में दिखाई थी, एक्सरसाइज 18 में सेमी सर्कल बना था और उसकी लाइन ऑफ सिमेट्री जा रही थी डायमीटर को बाइसेक्ट करती हुई। तो line of symmetry of semi circle is perpendicular bisector of its diameter, diameter को बाइसेक्ट करती है परपेंडिकुलर, और इसमें रोटेशनल सिमेट्री नहीं होती। No, it does not have a rotational symmetry. Question number nine देखिए, give an example of a geometrical figure which has neither a line of symmetry nor a rotational symmetry. ऐसा एग्जाम्पल देना है आपको जिसमें ना ही रिफ्लेक्शन सिमेट्री हो और ना ही रोटेशनल सिमेट्री हो। तो प्रीवियस एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर वन ही ये है स्केलन ट्रायंगल, जिसमें रिफ्लेक्शन सिमेट्री तो होती ही नहीं है और रिफ्लेक्शन सिमेट्री भी नहीं होती, इसके साथ साथ रोटेशनल सिमेट्री भी नहीं होती है। तो scalene triangle has neither a line of symmetry nor a rotational symmetry.
अब क्वेश्चन नंबर टेन में आपसे कहा गया find and draw the line of symmetry the number of lines of symmetry ये फिगर दी गई है आपको और आपसे कहा गया है लाइन ऑफ़ SYMMETRY बतानी है, इसके साथ साथ इसमें लाइन ऑफ़ SYMMETRY ड्रॉ भी करनी है। तो इसकी लाइन ऑफ़ SYMMETRY मैंने ड्रॉ करके दिखाई है पेंसिल से देखो दोनों सेंटर से होकर जा रही है और दोनों को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर तो ये तो मैंने ड्रॉ करके दिखा दी। अब लाइन ऑफ़ SYMMETRY आई कितनी इसमें? एक ही लाइन तो ड्रॉ की है तो लाइन ऑफ़ SYMMETRY कितनी आई इसमें? वन। सेकंड क्वेश्चन इसी का है the order of rotational symmetry of the adjoining figure इस फिगर का रोटेशनल SYMMETRY का ऑर्डर क्या है? इस फिगर को हम किसी भी एंगल के अलोंग रोटेट करेंगे तो ये अपनी फिगर पे फिट नहीं बैठेगा, आप कहीं भी करके देख लो। तो इसका जो रोटेशनल SYMMETRY का ऑर्डर है वो क्या है? ज़ीरो है। क्या है? ज़ीरो। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, यहाँ भी एक फिगर है। How many lines of symmetry does the given figure draw these lines इसमें कितनी लाइन ऑफ़ SYMMETRY है और हैं तो उनको ड्रॉ कीजिए। तो हमें दिख रहा है इसमें टू लाइन्स ऑफ़ SYMMETRY है, मैंने ड्रॉ करके दिखाई है तो two lines what is the order of rotational symmetry of the given figure इसका ऑर्डर क्या है? थ्री इसको आप थ्री एंगल्स से रोटेट कर सकते हैं, जिसमें यह अपनी फिगर पर फिट रहेगा। अब आपसे कहा गया give an example of a letter of the English alphabet which has no line of symmetry and a rotational symmetry of order two. ऐसा एक आपको एग्ज़ाम्पल देना है जिसमें रिफ्लेक्शन SYMMETRY तो ना हो, लेकिन रोटेशनल SYMMETRY टू ऑर्डर की हो। तो वो ऐसा देखो, इसमें रिफ्लेक्शन SYMMETRY नहीं ड्रॉ हो पाएगी। अगर आप ऐसे ड्रॉ करोगे तब भी नहीं आएगा और ऐसे ड्रॉ करोगे तब भी नहीं आएगा। ये हमने आपको करके जो दिखाया था, ऐसे करोगे तब भी नहीं आएगा और ऐसे करोगे तो रिफ्लेक्शन SYMMETRY तो नहीं आ रही, लेकिन इसको आप जब रोटेट करोगे तो ये दो बार अपनी पोजिशन पर फिट बैठेगा। तो इसका जो ऑर्डर हो गया वो तो टू है, लेकिन इसकी रिफ्लेक्शन SYMMETRY ज़ीरो है। तो जेड वो अल्फ़ाबेट है जिसमें रिफ्लेक्शन SYMMETRY तो नहीं होती, लेकिन रोटेशनल SYMMETRY टू ऑर्डर की होती है। क्लियर है?